नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप देव। राफेल विवाद के बीच एक नया तथ्य उभर कर सामने आया है। हालांकि मैं आपको बताता रहा हूं अपने पुराने वीडियो ऑडियो में। फाइटर प्लेन के लिए राफेल की का जो प्रतिद्वंदी कंपनी थी उसका नाम था यूरोफाइटर। आप लोगों ने संसद में बहस के दौरान देखा होगा कि वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इसका जिक्र किया था। जब कांग्रेस के नेता सदन में कागज का विमान बनाकर उड़ा रहे थे, संसद का मजाक उड़ा रहे थे, संसद लोकसभा अध्यक्ष का मजाक बना रहे थे, तो अरुण जेटली ने कहा था कि शायद इन्हें यूरो फाइटर की याद आ रही है, इसलिए ये विमान उड़ा रहे हैं कागज का बनाकर। कल भाजपा के सांसद निशिकांत दुबे ने इस पर एक खुलासा किया संसद के अंदर ही, इसलिए ये आधिकारिक रिकॉर्ड में है। गांधी परिवार के जो राष्ट्रीय दामाद हैं रॉबर्ट वाड्रा जी, उनका हथियार डीलरों के साथ अच्छा संबंध रहा है। राफेल में संजय भंडारी की कंपनी को ऑफसेट मिलना था, जो रॉबर्ट वाड्रा जी के सहयोगी हैं। संजय भंडारी की कंपनी को ऑफसेट नहीं मिला, इसलिए इतना लंबा 10 साल तक राफेल के मामले को लटकाए रखा गया। एक भी विमान की डीलिंग यूपीए ने नहीं की। यूपीए की मर्जी थी कि इसके बदले यूरो फाइटर आए, क्योंकि वहां पूरी दलाली इनको मिल रही थी। एक दलाल है सुधीर चौधरी, वह हथियार का बहुत बड़ा दलाल है। यूरो फाइटर में वही यूरो फाइटर की दलाली वही कर रहा था और उसमें उसने गांधी परिवार को अच्छा कट या कांग्रेस को अच्छा कट देने का आश्वासन दिया था। उसके रिलेशन भी कहीं ना कहीं रॉबर्ट वाड्रा से जुड़े हैं, जो कल निशिकांत दुबे ने संसद के अंदर कहा। दुबई बेस है, उसकी कुछ बिजनेस भी है दुबई में, यूएई में। तो राफेल को निरस्त कराने का जो अभी अभियान चल रहा है कि ताकि इतना विवाद हो जाए कि फ्रांस सरकार, भारत सरकार इस डील को ही ठंडे बस्ते में डाल दे, उसकी, उसका असली काम, उसकी असली वजह यही है कि यूरो फाइटर रेस में आ जाए। और राहुल गांधी, गांधी परिवार को उम्मीद है कि राफेल के झूठ के नाम पर वो अगले 2019 में चुनाव की में सवारी करते हुए सत्ता में आ जाएंगे और फिर यूरो फाइटर को डील क्लियर करेंगे, कहेंगे राफेल विवाद में फंस गया है, और फिर गांधी परिवार हथियारों में पुराने तरीके से दलाली खाएगी। पुरानी आप नेहरू के समय देख लीजिए, जीप घोटाले से लेकर हथियार की हर डीलिंग में, बोफोर्स में, अगस्ता वेस्टलैंड में, राफेल में, सब जगह हथियारों की दलाली से गांधी कांग्रेस कमीशन खाती रही है।
कुछ पत्रकार जो हैं वो भी यूरोफाइटर के पेरोल पे हैं। भारत में बड़े अख-, बड़े अखबार, खासकर अंग्रेजी अखबार के पत्रकार हथियार डीलरों के, हथियार कंपनियों के पेरोल पे हैं, ये बात बार-बार साबित हुआ है। यूरोफाइटर के जो पेरोल पे एक महिला पत्रकार है, देश की एक बड़े अंग्रेजी अखबार की महिला पत्रकार, जो अगस्ता वेस्टलैंड के भी पेरोल पे थी। उस महिला पत्रकार का पति हथियार दलाल है। वो महिला पत्रकार एक बड़े राजनेता से भी जुड़ी है और उसका पति एक मुस्लिम है, बड़े अखबार में काम करती है, हथियार के पर ही काम करती है, डिफेंस पर। इसलिए जब आप उसके लेख को पढ़ेंगे तो आप समझ जाएंगे। अगस्ता वेस्टलैंड में मिशेल का सबसे पहला इंटरव्यू उसी ने किया था, दलाल मिशेल का, दलाल तक उसकी पहुंच थी। एक और डिफेंस पत्रिका च-, का पत्रकार है, वो भी बहुत बड़ा पत्रकार है, वो भी यूरो फाइटर के पेरोल पे है। ऐसे कई बड़े लुटियंस पत्रकार यूरो फाइटर के पेरोल पे हैं। एक तरफ गांधी परिवार यूरो फाइटर के पेरोल पे है, दूसरी तरफ लुटियन पत्रकार पे जो है यूरो फाइटर के पेरोल पे हैं। इसलिए दोनों मिलकर लगातार शोर मचा रहे हैं ताकि राफेल की डीलिंग खत्म हो जाए। अभी एक पत्रकार, डीडी न्यूज के पत्रकार अशोक श्रीवास्तव ने इसका खुलासा किया है। उन्होंने जिस पत्रकार के बारे में खुलासा किया है डिफेंस डील से जुड़े हुए, वो पहले दूरदर्शन में भी काम कर चुका है। इसलिए ये जो आप शोर देख रहे हैं वो शोर असल में राफेल की नहीं है, हथियार डीलिंग की शोर है। डीलर्स के जरिए कैसे पैसे कमाया जाए उसका शोर है। आखिर इतना बड़ा सौदा विमान का हो जाए और उसमें दलाली ना हो, गांधी परिवार, कांग्रेस, पत्रकारों को दलाली ना मिले तो शोर मचना स्वाभाविक है। इतना ही, धन्यवाद।